क्या आप फाइनेंशियल रिटायर होना चाहते हैं? बने रहिए इस वीडियो में। इस पर्टिकुलर वीडियो में मैं आपको Excel के माध्यम से बताऊंगा कि कैसे आपको FinancialPlanning करनी है जिससे कि आप जल्दी रिटायर कर सके और जब भी आपको रिटायर करना हो आप तब रिटायर कर सके फाइनेंशियली। तो हम लोग ये पर्टिकुलर Excel देखेंगे जिसमें मैं आपको हर एक सेल बताऊंगा कि ये पर्टिकुलर सेल क्या काम करता है और आपको कैसे यूटिलाइज़ करना है। साथ ही साथ मैं ये पर्टिकुलर Excel जो मैंने बनाया है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दूंगा, तो आप अपने वैल्यूज़ खुद चेंज कर सकते हैं और अपनी प्लानिंग खुद से कर सकते हैं। तो मैं आपको प्रोसेस बता दूंगा कि कैसे क्या करना है। कुछ एग्जांपल्स मैं आपको अभी ले डाउन कर दूंगा, आपको बता दूंगा कि ऐसे ऐसे आपको चेंज करना है और फिर आप खुद अपना खुद का जो Retirement planning है वो अच्छे से कर सकते हैं। अगर आपने पहला वाला वीडियो नहीं देखा है इसका, जिसमें मैंने म्यूचुअल फंड क्या होता है और इन्फ्लेशन क्या होता है, F I R E FIRE क्या होता है, FinancialIndependence क्या होता है, उसके बारे में बेसिक्स मैंने कवर किया है, जिससे कि वो आपको एक अच्छा सा बेस क्रिएट कर देगा इस वीडियो को देखने से, देखने के लिए। तो आप ये वीडियो देखने से पहले वो वीडियो अगर देख लेंगे तो आपको बहुत अच्छे से अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी सब टर्मिनोलॉजीज़ की जो मैंने इसमें यूज़ किया है। बाकी अगर आपको पता है तो फिर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप ये वीडियो भी देख सकते हैं और आपको समझ में आ जाएगा कि कैसे calculation किया गया है और क्या-क्या आपको पैरामीटर चेंज करने हैं, क्या-क्या वैल्यूज़ आते हैं। तो पहले देखते हैं कि करंट एज, तो आपकी अभी की जो भी उम्र हो वो आप डाल सकते हैं। मान लीजिए आपकी क-, अभी की उम्र 30 साल है तो आप 30 साल डाल सकते हैं। उसके बाद है रिटायरमेंट एज, आप कब खुद को फाइनेंशियली रिटायर देखते हैं, तो ये Financial Retirement एज है, आपकी जॉब की रिटायरमेंट एज नहीं है। आप फाइनेंशियली कब फ्री होना चाहते हैं वो आप खुद डाल सकते हैं। तो मैंने मान लीजिए 50 साल रखा है कि 20 साल में मेरे को मान लीजिए रिटायर होना है फाइनेंशियली। उसके बाद बात करते हैं कि आपका आज का एक्सपेंडिचर कितना है। तो मंथली एक्सपेंस फॉर नाउ, मतलब अभी का एक्सपेंडिचर कितना है। मान लीजिए एक एग्जांपल लेता हूँ मैं, कोई इंसान है जो 2 लाख रुपए सैलरी कमाता है, जिसको 1.5 लाख रुपए हाथ में आता है, 1,50,000 रुपए हाथ में आता है। वो मान लीजिए 50,000 भी मान लीजिए अगर वो इन्वेस्टमेंट करता है तो 50,000 में उसका खर्चा हो गया 1 लाख रुपए मान लीजिए। तो 1 लाख रुपए अगर उसका आज का खर्चा है फॉर एग्जाम्पल, तो 50 साल की उम्र में एक्स-, इसमें लिखा हुआ है कि मंथली एक्सपेंसेस आफ्टर रिटायरमेंट, मतलब रिटायरमेंट की एज में उसको 3,20,000 रुपये चाहिए होंगे। आज 1 किलो, अ, चावल का कीमत 30 रुपये है तो कल वो 33 रुपये हो जाएगा, परसों वो मतलब 2 साल बाद वो 36 रुपये हो जाएगा, 3 साल बाद में भी 40 रुपये हो जाए। तो इस हिसाब से इन्फ्लेशन रेट 10% हो गया। इंडिया में नेट नेट इन्फ्लेशन रेट 5 से 6% रहता है, इसलिए यहाँ पे आप देख सकते हैं इन्फ्लेशन को मैंने 6% लिया है, जो कि स्टैंडर्ड है। आप एवरेज देख सकते हैं, पहले मतलब आगे के 20-30 साल का चार्ट भी अगर आप उठा के देखेंगे आपको 5 से 6% ऑन एन एवरेज दिखेगा इन्फ्लेशन।
तो उसको छः परसेंट को रखते हुए ऑब्वियस बात है कि आपको बीस साल बाद आज का एक लाख का वैल्यू आपको तीन लाख बीस हज़ार सात सौ चौदह रुपये के इक्विवेलेंट होगा calculation के हिसाब से। अभी आप इस वाले सेल में रो नंबर सेवन में मंथली एसआईपी मान लीजिए पचास हज़ार करते हैं, एक एग्जाम्पल के तौर पे बता रहा हूँ। तो पचास हज़ार रुपये आप आज से चालू करते हैं तीस साल की उम्र में, और पचास साल मतलब बीस साल तक आप पचास हज़ार रुपये हर महीने डालते जा रहे हैं। अब आपकी सैलरी भी बढ़ती है हर साल, तो हर साल आपका सैलरी मान लीजिए दस परसेंट भी अगर बढ़ता है तो ऑब्वियस सी बात है आपका जो आपका जो पर्टिकुलर इन्वेस्टमेंट है वो भी एटलीस्ट दस परसेंट से तो बढ़ना ही चाहिए। तो आज मान लीजिए 2024 है, तो 2024 में आप मान लीजिए पचास हज़ार रुपये इन्वेस्ट करते हैं, तो अगले साल 2025 में आपको पचपन हज़ार करना चाहिए, उसके अगले साल आपको साठ हज़ार पाँच सौ करना चाहिए। ऐसे करके आपको दस दस परसेंट करके बढ़ाना है। तो आप मान लीजिए पचास हज़ार से शुरू करते हैं आपका S I P systematic investment plan, और दस परसेंट से आप उसको बढ़ाते हैं हर साल। और आप मान लीजिए इनिशियल इन्वेस्टमेंट, अभी का इन्वेस्टमेंट आपने कुछ भी नहीं किया है, मान लीजिए एकदम से आपने कुछ भी पैसा नहीं डाला है, लमसम जिसको बोलते हैं वो आपने कुछ भी नहीं डाला है, मान लीजिए ज़ीरो है और आप बस एसआईपी करना चाहते हैं, तो इसको ज़ीरो मानते हैं। और एनुअल रिटर्न टिल रिटायरमेंट, मतलब मैंने ये माना है कि तीस साल की उम्र से लेकर पचास साल की उम्र तक आपको बारह परसेंट के आसपास मैंने रिटर्न माना है, क्योंकि एवरेज आप अगर पंद्रह बीस साल का चार्ट उठा के देखेंगे बारह से पंद्रह परसेंट के आसपास एवरेज है अगर आप लार्ज कैप म्यूचुअल फंड्स में लगाते हैं तो, जो कि मोस्टली निफ्टी फिफ्टी है, निफ्टी नेक्स्ट फिफ्टी है, मतलब भारत की टॉप सौ कंपनियों के ऊपर अगर आप पैसा लगाते हैं तो बारह से पंद्रह परसेंट के आसपास आपको वो रिटर्न मिलता है हर साल। हर साल ईयर ऑन ईयर आपको बारह से पंद्रह परसेंट के आसपास मिलता है। मैंने सेफर साइड के लिए बारह परसेंट लिया है। इन्फ्लेशन जो पैसे की औकात गिर जाती है उसको छः परसेंट लिया है। और रिटायरमेंट के बाद मतलब पचास साल की उम्र के बाद भी आपके जो रिटर्न्स होंगे, आपका जो कॉर्पस रहेगा, जो आपका जो इन्वेस्टमेंट का एक फंड बना होगा, उस पर भी आप मान लीजिए बारह परसेंट के आसपास आपको एवरेज में रिटर्न मिलता है, मान लीजिए। ठीक है, तो इस calculation के हिसाब से जैसे आपने ये सब कुछ पुट किया, ये सारे वैल्यूज़ पुट किया आपने अलग-अलग, जिसमें मेनली मुझे ऐसा लगता है आपको जिसके साथ खेलना चाहिए वो है आपकी खुद की एज, आप एक सेट कर सकते हैं पहली बार में, और प्ले अलॉन्ग आप कर सकते हैं रिटायरमेंट एज के साथ, मंथली एक्सपेंडिचर आज के मंथली एक्सपेंडिचर के हिसाब से, और कितना आप एसआईपी करना चाहते हैं उसके ऊपर। ये तीन पैरामीटर मेजरली ऐसे हैं जिसके साथ आप प्ले अलॉन्ग कर सकते हैं। बाकी चीज़ों को छेड़ने का कुछ ज़्यादा मतलब है नहीं, आपको उतना फॉलो करना बहुत ज़रूरी है। अगर आप पंद्रह परसेंट यहाँ पे रख देंगे तो फिर वो वैल्यू और ज़्यादा अच्छा दिखाएगा, पर वो हो ना हो पता नहीं है। बीस साल का होराइजन हमने लिया है तो बीस साल में मान लीजिए दो या तीन बार रिसेशन भी आ सकता है, तो इतना ऑप्टिमिज्म सही नहीं है। ठीक है, तो फिर एक तरीके से आप ये पर्टिकुलर calculation जैसे आप करते हैं तो आपको समझ में आता है कि टोटल एसआईपी इन्वेस्टमेंट तो आपको ये दिखाता है कि आपने तीन करोड़ तैंतालीस लाख पैंसठ हज़ार रुपये आपने डाले हैं। ये आपके खुद के पैसे हैं जो आपने एसआईपी में डाले हैं, फंड में डाले हैं, म्यूचुअल फंड में डाले हैं। और उस टाइम पे पचास साल की उम्र में वो जो कॉर्पस है आपका, जो फंड है, वो बढ़ के हो गया है नौ करोड़ अठारह लाख सत्ताईस हज़ार तीन सौ पैंसठ रुपये। ठीक है, तो एक तरीके से आपको ऑलमोस्ट नियर अबाउट ढाई गुने के आसपास आपको मिला। और ऑब्वियसली बात है एसआईपी है तो हर साल आप कर रहे हैं तो उस हिसाब से वो परसेंटेज बढ़ रहा है। आप अगर लमसम डालते तो शायद और ज़्यादा अच्छा रिटर्न मिलता, लेकिन ये एसआईपी है तो मंथ ऑन मंथ जाता है तो उसका इंक्रीमेंट भी मंथ ऑन मंथ के हिसाब से ही होगा। तो हमने अभी ये देखा था कि पचास साल की उम्र में आपको तीन लाख बीस हज़ार सात सौ चौदह रुपये चाहिए होंगे। उस हिसाब से अगर आप मंथली देखें तो आप मंथली सिर्फ पॉइंट थ्री फाइव परसेंट ही यूज़ कर रहे हैं, जबकि मैंने पहले आपको बताया था कि ये वैल्यू पॉइंट फाइव या उससे नीचे होना चाहिए। पॉइंट थ्री फाइव मतलब बहुत ही अच्छा वैल्यू माना जाता है, क्योंकि वो ईयरली अगर आप देख रहे हैं तो ईयरली आप सिर्फ फोर पॉइंट टू परसेंट ही अपने कॉर्पस का उठा रहे हैं। मतलब आपका कॉर्पस अभी नौ करोड़ का है और आप चार परसेंट ही उसमें से उठा रहे हैं। मान लीजिए तीन लाख या छत्तीस लाख के आसपास आप उठा रहे हैं उसमें से, जो कि बहुत ही अच्छा माना जाता है, क्योंकि आप चार परसेंट उठा रहे हैं, इन्फ्लेशन छः परसेंट है। अगर आपका रिटर्न दस परसेंट भी होता है ईयर ऑन ईयर तो भी आपके वैल्यू गिरेगा नहीं। Retirement के बाद भी अगर आप पैसे उठाते जाएंगे और हर साल इन्फ्लेशन जितना बढ़ाते भी जाएंगे तो भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। उसके बारे में अभी बात करते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक पर्टिकुलर कॉलम दिया है जिसमें आप ये इमेजिन कर सकते हैं कि आपकी खुद की आयु कितनी है, कितनी हो सकती है हाईएस्ट। मुझे लगता है मैंने अपने Excel में सौ तक ही calculation किया है, उससे ऊपर calculation नहीं किया है। अगर आप सौ से ऊपर भी अगर बचते हैं तो बहुत ही अच्छी बात है, पर उसका calculation इसमें फ़िलहाल नहीं है, इस Excel में नहीं है। तो अगर आप इसको मान लीजिए हंड्रेड भी अगर करते हैं तो भी आप देखिए बहुत ही बड़ा कॉर्पस है। इसको समझ पाना भी थोड़ा मुश्किल है कि कितना ये पर्टिकुलर कॉर्पस है। सात सौ बीस करोड़ और नाइन्टी सेवन लाख के आसपास इसका कॉर्पस है। आ, और बहुत ही बहुत ही बड़ा अमाउंट है। आप अगर देखेंगे तो उस टाइम पे आपका कॉर्पस से आप सिर्फ एक ही परसेंट उठा रहे होंगे, क्योंकि मंथली आपको चाहिए होगा उस टाइम के हिसाब से, मतलब सौ साल की उम्र के हिसाब से आपको चाहिए होगा fifty nine lakh rupees per month, पर आपके पास है सात सौ बीस करोड़ रुपए उस टाइम पे। तो आपने मान लीजिए पचास की उम्र में अगर रिटायर किया नौ करोड़ के बैलेंस में, आप हर महीने तीन लाख बीस हज़ार रुपये उठा रहे हैं और हर साल उसको छः छः परसेंट से बढ़ा भी रहे हैं। मतलब मान लीजिए आज आपने तीन लाख बीस हज़ार उठाया है, कल को आप ये मान लीजिए इसको अगर मैं मल्टीप्लाई कर दूँ 1.06 से तो आप तीन लाख चालीस हज़ार रुपये के आसपास उठा सकते हैं। फिर अगले साल आप और छः परसेंट बढ़ा सकते हैं उसका, अगले साल और छः परसेंट बढ़ा सकते हैं, क्योंकि इन्फ्लेशन भी आपका बढ़ता रहेगा। तो आपके जो कीमत है, जिस जिस कीमत से आप कुछ खरीदेंगे वो कीमत बढ़ता रहेगा, तो आपको भी पैसे ज़्यादा चाहिए होंगे, तो आप छः छः परसेंट करके ज़्यादा ले सकते हैं इस पर्टिकुलर calculation के हिसाब से। तो अगर आप तीन लाख बीस हज़ार रुपये लेते भी हैं पचास साल की उम्र में और आप हर साल उसको छः छः परसेंट करके बढ़ाते भी हैं, उसके बाद भी आपका जो कॉर्पस है वो नौ करोड़ रुपए से सात सौ बीस करोड़ रुपए तक चला जाता है पचास साल की उम्र, पचास साल तक, मतलब पचास साल की उम्र से सौ साल की उम्र तक। वो हुआ इसलिए है क्योंकि आपका इन्फ्लेशन छः परसेंट है, आपका रिटर्न बारह परसेंट है और आप ले रहे हैं चार परसेंट, मतलब आपका जो पर्टिकुलर कॉर्पस है चार परसेंट ही आप ले रहे हैं, बारह परसेंट से उठ रहा है तो आठ परसेंट रह गया, तो वो आठ percent year on year growth करता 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 आपको ये वैल्यू दे रहा है। तो ये बहुत ज़्यादा ऑब्वियसली वैल्यू है। इसको अगर हम थोड़ा कट शॉर्ट और करें तो देखते हैं कैसे कर सकते हैं। मान लीजिए आप बोलते हैं कि नहीं बीस साल के लिए मेरे को नहीं करना है, पहले रिटायर करना चाहता हूँ, तो मान लीजिए आप फोर्टी फाइव इसको डालते हैं। अगर आप फोर्टी फाइव डालते हैं तो आप देखिए इसको, ये जो पर्टिकुलर कॉलम है अभी आप सात परसेंट से उठाएंगे इसको। तो मैंने इधर यही डाला है कि लिमिट ये है कि छः परसेंट इज़ द हाईएस्ट, तो इसलिए सात परसेंट क्योंकि आप उठा रहे हैं और आपका रिटर्न बारह परसेंट है, इन्फ्लेशन छः परसेंट है, तो आप सिर्फ छः ही परसेंट उठा सकते हैं, पर आप उठा सात परसेंट रहे हैं, मतलब एक परसेंट ज़्यादा उठा रहे हैं। इसके वजह से आप देख सकते हैं इसमें नेगेटिव वैल्यू आ गया है सौ साल की उम्र में। और ये भी एक इंटरेस्टिंग फैक्ट है कि आप उसको अगर नब्बे डालते हैं तो आप देख सकते हैं कि नब्बे में भी नेगेटिव है। अगर आप अस्सी डालते हैं, मान लीजिए इसमें अगर आप अस्सी डालते हैं तो अस्सी में भी नेगेटिव है, पिचहत्तर डालते हैं, छिहत्तर डालते हैं, पिचहत्तर डालते हैं, जो भी है सत्तर डालते हैं मान लीजिए, तो पॉजिटिव है। इकहत्तर डालते हैं तो भी पॉजिटिव है, बहत्तर डालते हैं तो भी पॉजिटिव है, सेवेंटी थ्री डालते हैं तो नेगेटिव है। सेवेंटी टू तक आप इसको यूटिलाइज़ कर सकते हैं, मतलब पैंतालीस की उम्र से लेके बहत्तर की उम्र तक, मतलब सत्ताईस साल तक आपका कॉर्पस को कुछ नहीं होगा, आपका कॉर्पस गिरता जाएगा पर आप पैसे उठाते जाओगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाला है। लेकिन हाँ, उसके बाद आपके पैसे ख़त्म हो जाते हैं, तो इसलिए इसको हमेशा छः परसेंट से कम ही रखने की कोशिश करें। और यहाँ पे रिटायरमेंट में आप अगर फोर्टी फाइव को अगर फोर्टी सिक्स कर देंगे तो सिक्स पॉइंट थ्री पे आ गया, अगर आप फोर्टी सेवन कर देंगे इसको तो ये छः परसेंट से कम में आ जाता है। तो जैसे ही ये छः परसेंट से कम आ गया, आप देख सकते हैं कि आपका वैल्यू जो रिटायरमेंट के टाइम पे सैंतालीस की उम्र में आपका पर्टिकुलर कॉर्पस का वैल्यू जो है वो कुछ पाँच करोड़ और इकहत्तर लाख रुपए है।
मतलब छः करोड़ के आसपास। और वही छः करोड़ रुपए आपको आराम से कुछ इक्कीस बाईस करोड़ रुपए दे के जाएगा इस पर्टिकुलर calculation के हिसाब से। तो ऐसे आप प्ले अलॉन्ग कर सकते हैं इस पर्टिकुलर Excel से। आप मेजरली अपना Retirement का एज चेंज कर सकते हैं, आप अपना मंथली एसआईपी चेंज कर सकते हैं, मंथली आज का एक्सपेंडिचर कितना है वो वो चेंज कर सकते हैं, कुछ भी आप चेंज कर सकते हैं। बट ये पर्टिकुलर एक्सप्लेनेशन था एक एग्जांपल के रूप में कि क्या क्या कितना आप डालने पे आपको कितना हासिल हो सकता है। तो आप इसके साथ प्ले अलॉन्ग कर सकते हैं। आप मान लीजिए आपको ऐसा लगता है कि नहीं मेरा आज एक लाख रुपए का खर्चा है पर कल को मेरा डेढ़ लाख रुपए खर्चा हो सकता है, तो आप डेढ़ लाख रुपए खर्चे के हिसाब से भी आप डाल सकते हैं। और आप इसको पचास साल में ही Retirement रखें तो सिक्स पॉइंट थ्री हो रहा है, तो मान लीजिए आप एक साल भी अगर और बढ़ाते हैं उसको तो ये छः के नीचे आ जाता है। तो जैसे ही ये छः के नीचे आ गया आपको एक पॉजिटिव अमाउंट वैल्यू ज़रूर दिखेगा। किसी भी एज, जितना भी आप मैक्सिमम एज मान लीजिए, मान लीजिए सौ मैक्सिमम एज है, तो नेट आपको बस ये देखना है कि किस, कितने साल आपको इन्वेस्टमेंट करना है, कितना आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, कितना आज आपको चाहिए। तो उस हिसाब से ये कैलकुलेट करके आपको बताएगा कि आज की लाइफस्टाइल को सेम मेंटेन करने के लिए बीस साल बाद भी आपको कितना पैसा चाहिए होगा। उतना पैसा कैलकुलेट करने के लिए या उतना पैसा आपके पास हो उसके लिए आपके पास कितना फंड होना चाहिए वो यहाँ से मिलता है। और ये पर्टिकुलर अमाउंट आपके पास है और इसको आपने इन्वेस्ट किया है, बारह परसेंट आपको रिटर्न मिल रहा है, छः परसेंट उसका इन्फ्लेशन है, तो आप छः परसेंट उसमें से उठा सकते हैं। आप छः परसेंट उसमें से उठा रहे हैं तो आपका कुछ भी वैल्यू गिरेगा नहीं, बल्कि आपका इन्वेस्टमेंट वैल्यू बढ़ता ही जाएगा। मान लीजिए आपने इस पर्टिकुलर सिनेरियो में यहाँ पे कॉर्पस ग्यारह लाख, ग्यारह करोड़ के आसपास है और आपके पास 92 करोड़ रुपीस रहेगा एट ए एज ऑफ 100, मतलब आफ्टर 49 ईयर्स, जो कि ऑलमोस्ट नौ गुना है। तो आप पैसे भी उठा रहे हैं प्लस आपका कॉर्पस भी बढ़ता जा रहा है। तो इस वीडियो में आपने देखा कि कैसे हम लोग वैल्यूज़ चेंज करके इस Excel के हेल्प से कैसे हम फाइनेंशियली प्लानिंग कर सकते हैं और Retirement को कैसे अर्ली हम लोग अटेनुएट कर सकते हैं, अचीव कर सकते हैं। और इस पर्टिकुलर वीडियो से थोड़ा बहुत ये भी समझने को आया है कि क्या नंबर एक्चुअली आपको अचीव करना चाहिए, क्या नंबर आपको एज अ टारगेट रखना चाहिए अपने लिए। और मैं अभी एक और पार्ट बनाने वाला हूँ इसका, जिसमें मैं कुछ बोनस टिप्स, कुछ ट्रिक्स और कुछ स्ट्रैटेजीज बताने वाला हूँ, क्योंकि ये सब मोस्टली ऑन पेपर्स है, तो इसमें कुछ रिस्क मेजर्स आपको लेने बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। उनके बारे में डिटेल में मैं उस पर्टिकुलर वीडियो में बताने वाला हूँ, तो उस वीडियो के लिए आप थोड़ा सा वेट कीजिए, अभी वो एडिटिंग फेज़ में है।
पर जैसे ही वो वीडियो आउट हो जाता है आपको पूरा ओवरऑल पिक्चर मिल जाएगा कि FIRE calculation कैसे कर सकते हैं, FinancialIndependence आप कैसे अचीव कर सकते हैं और क्या-क्या रिस्क मेजर्स हैं जो आपको लेने चाहिए पहले से ही, जिससे कि आप बहुत स्मूथली प्लानिंग को एग्जीक्यूट भी कर पाए। अगर आपको ऐसा कुछ कंटेंट पसंद आता है तो आप ज़रूर मेरे को बताइए, कमेंट करके बताइए कि आपको कौन सा सेक्शन पसंद आया। कि इस वीडियो में इतना ही, thank you.